ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्टल चैटर। और यह सुपर स्टार होंगे जेसन जॉर्डन जैसे कि आप लोग जानते होंगे जेसन जॉर्डन को काफे टाइम पहले नेक में इंजुरी भी थी और इसकी चलते होंने रेसल में ने अभी मिस करनी पड़ी तो अब यहां पर पी डवलो इंसाइड की तरफ से रिपोर्ट ही कि जो अगली मंडे नाइट रोग का एपिसोड होने वाला रिच्मंड में वहां पर चांसे बनते हुए दिखाए देने कि हमें जेसन जॉर्डन अपनी राव में वापसी कर सकते हैं यहां पर पी डवलो इंसाइड ने यह तो कंफर्म किया कि अगली रोग एपिसोड में ज देखते हैं यहां पर की डिवलो इनक्स एपिसोड में जेसन जॉर्डन के साथ क्या करती है आपको यहां पर यह भी बतातों कि इस तरह की स्पैकुलिशन आ रही कि अगर जेसन जॉर्डन की हमें बापसी देखने को मिलें कि तो शाहाद वो सैथ रोडिन को चैंबर्शिप यहां पर गटी है जिस तरह से रोकी खटी है उसी तरह से कह सकतएं स्माक डाॉड लाफ कभी यहां पर यहां पर यही आल है लो जया पर जौन जनते हैं पॉब प्रकलेशन के रिकोड्सिप करती है लेकिन हां रही को नया स्ट यहां चैत्स वीडिवर्ब चैंपिन बने तो उसके बाद से ब्रॉक लेस्ट को अभी तक डॉवली चैंपिर्शिप के लिए पिन नहीं किया गया है और इसमें युनिवर्सल पिन दॉवली क कोई भी चैंजिस करने की जहरत है क्योंकि स्टील यहाँ पर मिजनी अपना उपन इंदया उनका कहना है कि यहाँ पर रोमन रेंज के बॉक में में डवली को कोई बी चेर चारड नहीं करनी चाहिए तो गैजी फिग बड़ी अपडेटस आप सभी के लिए I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रू करना कमेंट करके आप मुझे बताना कि Brock Lesnar के 14 सालों से किसी भी WWE Championship के लिए पिन ना होने के बारे में record के बारे में आपका क्या कहना है इसके लाओ अगर आप इस तरह की वीडियो जोर देखने चाहते हैं आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दिये ताकि आपको ऐसी डेवलोबली के न्यूज वीमर्स और इंट्रेस्टिंग बाते जानने को मिलती रहें सो सी यू गाइस इन मैं नेक्स्ट वीडियो